हलो दोस्तों स्वागत आपका नौकी दह यूटीव चैनल के इस ने वीडियो में दोस्तों आज किस ने वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक नई वेकेंसी की और यह जो नई वेकेंसी है दोस्तों बिहार की वेकेंसी है यह permanent job होने वाली है कोई limitation नहीं होगा कि एक साल बाद या दो साल बाद आपको हटा दिया जाएगा कोई limitation नहीं है permanent job होने वाली है बात अगर हम post की करें दोस्तो तो AE की post के लिए requirement आई है तो अगर आप eligible हो तो जरूर आप आवेदन करें इस post के लिए male and female दोनों candidate जो है eligible होंगे बात अगर salary की करें salary भी आप काफी अच्छा खासा आप लोगो को दिया जाएगा इस profile के लिए इस jobs के लिए and notification दोस्तो सबसे अची बात है कि notification आचुका है department के तरब से तो पूरी बाते उसमें बताएगी है कैसे apply करना है कोण apply कर पाएगा कोण कोण apply नहीं कर पाएगा पूरी बाते मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो इस वीडियो का आप last तक देखे and दोस्तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe करे and subscribe करने के बाद bell icon जुरूर प्रेज करे daily basis पे नई नी jobs की notification पाने के लिए and दोस्तो हमारा एक telegram का channel भी है जिसका link आपको description मिल जाएगा आप चाहें तो हमें वहाँ भी join कर सकते हैं एक बार जाके check जब करेना बिना किसी दिरी के दोस्तो फटा-फट मैं आप लोग उस notification पले जाना चाहूँगा जो की department की तरफ से बिहार लोग से बायो की तरफ से release कर दी गई है दोस्तो यह रहा notification आप लोग के सामने notification मैंने पहले से download किया हुआ था तो अगर आप भी download करना चाहें तो वीडियो में मैं आप लास्ट में बताने वाला हूँ कैसे download कर पाएंगे इससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो का आपने यहां तक देख लिया तो एक लाइक जरूर करे और सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब भी जरूर करे दोस्तो मैं थोरा सो जूम कर ले था ताकि आप लोग भी किल्लली देख पाओ सबसे पहले हम डिपार्टमेंट की बात कर लेते देखो बिहार लोग से वा आयो की तरब से रिक्रूमेंट आईए बीपेसी की तरब से रिक्रूमेंट आईए और यहां पर बात की गई है कि पत निर्वान विभाग जो है बिहार के अधिन सहाय का भ्यांता के लिए जो है कुल जो है पोस्ट के लिए जो रिक्रूमेंट आईए जिसके लिए आप अपलाई कर सकते हैं दोस्तो नमबर ओपोस्ट कम है बट कोई शुनी है जॉब प्रोफाइल काफी अच्छी है अगर आप eligible हो तो इस पोस्ट के लिए जुरूर अपलाई करना और यहाँ पर देख सकते हैं 35% जो है female candidate को जो है आरक्षन दिया गया है अगर आप एक female candidate हो इस वीडियो को देख रहे हो तो 35% का आपको benefits मिलने बाला आरक्षन मिलने वाला जो की बहुत ही अच्छी बात है आप लोगों के लिए टोटल पोस्ट की बात करें दोस्तों 31 पोस्ट के लिए जो है requirement आई हुई है और आप लोगों से बहुत साही लोग सोच रहे होंगे अभी तक qualification नहीं सबसे पहले के बारे मताता हूं फिर उसके बाद सैली के बारे मताऊंगा यहां पर देख सकते हैं सैक्षन के योगेता क्या माँ आएगे किसी भी भारते विस विद्ध्याले यह संस्थान से जो सब्सक्राइब यहां पर कुछ और भी इंस्ट्रक्शन दिया गया बस यह इंस्ट्रक्शन आप फुल्फिल करने जी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों कर सैली की बात करें ना तो लेवल 9 के कोटिंग ग्रेट पे आपको 5400 होने वाला है सैली भी आपको अच्छा कासा दिया जाएगा अगर आप फिजिकली चैलेंज्ट है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं तो इस तरह की जो है पोस्ट के बारे में बताई गई है तो आप अगर एलिजबल हो तभी इस वीडियो को यहां देखें और आप चाहें तो वीडियो को इस कीप कर सकते हैं नहीं तो आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं दूसरों लोगों के साथ जो आपको लगता है कि वो सिबिल में इंजरिंग की हुई है वो अप्लाई कर सकते तो उनके लिए जो आप उनको फॉर्वेट कर सकते हो शेयर कर सकते उनके साथ नेक्स बात क इस तरह से आपको यहां पर देख सकते हैं और अवेदन में आरक्षित को टिक उनको ने से स्टी इभी सी डेफिट दिया जाएगा तो इस आप अरक्षिन का बैनिफिट भी उठा सकते हैं नेक्स्ट जो है से बताए गया है अप्लिकेशन फॉर्म भरते सेम किन-किन बातों का ध्यान डखना अवसानी सी सी अप्लाय कर पाओंगा अप्लाय करने टाइम किसी भी तरह कोई प्रॉल्म होती आप कमेंट्स में जुरूर पू Peach सकते हैं तो कुछ इंस्ट्रक्शन दिया घिया है यहां पर देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन को जुरूर परे यहां पर मैं आप लोगों को इस साइड ले जाना चाहूंगा इसमें क्या क्या मेंशन किया गया है इसमें दोस्तों बात की गई है अपलाई करने की कब से कब तक जो है आप अपलाई कर पाऊंगा उसके बारे में चैन पर की जाए के बारे में बात की गई है सबसे पहले selection process बता देता हूँ selection process क्या है इसमें आप लोग का exam लिया जाएगा लिखित परिक्षा का आयोजन किया जाएगा यह वो उसके basis पर आपका merit list बनेगा लिखित परिक्षा 6 पन्नों की होगी जिसमें 4 पत्र आनिवार जो 2 पत्र एक चिक होंगे तो इस तरह से जो आप देख सकते हो syllabus के बारे में बात करें तो यहाँ पर देख सकते हो सामानने अंग्रेजी, सामानने हिंदी, सामानने अध्यन, सामानने अभींतरन बिग्यान की subjects पूछ जाएंगे total एक घंटे का exam होगा, 100 marks का exam होगा इस तरह से आप पूरा यहाँ पर देख सकते हो, फिर apply कर सकते हो online करने के लिए link description में देदूँगा, official website का वहाँ से जाके आप आसानी से apply कर सकते हो तो guys, अब fees के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं and last date के बारे में बात कर लेते हैं, कब से कब तक apply कर पाएंगे पर उससे पहले मैं आपको fees के बारे में बता देता हूँ देखो, शुल के बारे में बात करें, अगर आप सामानने आप भिहारती हो, ठीक है, तो 750 रुपीज पे करना होगा आपको ठीक है, केवल बिहार राजे के अनुसुचे, बिहार से हो, एस्सी एस्टी हो, तो आपको 200 रुपीज पे करना होगा बिहार राजे के अस्थाई निवाची सभी आरक्षित और अरक्षित वर के महीरा उमेद्वारों के लिए 200 रुपीज है फिजिकली चैलेंज हो, 40% से जादे है, तो 200 रुपीज पे करना होगा अन्ने सभी उमेद्वार के बिहार से बाहर के बिलोंग करते हो, तो आपको 750 रुपीज आपको पे करना होगा अब हम डेट्स की बात कर लेते, कब से कब तक आप आप ऑनलाइन कर पाओगे रेइस्ट्रेशन जो है, स्टार्ट होने का डेट्स यहां पे बता दिया गया है, 11.03 से स्टार्ट हो जाएगा 11.03 से लास्ट 25 मार्च तक आप अप अपलाई कर पाओगे आयोक का रेले में स्पीड पोस्ट या निवंदरी डाक से अब दिन पाद की हार्ड कोपिय जो है, 16.03 होने वाला है तो मेक शोर कि अपडेट्स का ध्यान लगना, अगर आप इंटस्टेड हो तो इसके लिए अपलाई जरूर करे और दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, ऑफिशल वेबसाट का वहाँ से जाके आप डीटल्स पर जानका ही ले सकते हैं वीडियो कैसा लगा, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बता है, आपकी कोई राय हो या कुछ पूछना चाहते हो, जरूर कमेंट बॉक्स में टाप करे, फिरा लाज के लिए तना ही, थैंक्यू सो मच